नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel learn technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। रिक्रूटमेंट आ रही है National Transportation Planning and Research Centre की तरफ से। ऑल इंडिया कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, बिना फीस के आवेदन करना है, किसी तरह की फीस नहीं देनी है, किसी तरह का एग्जाम नहीं होने वाला। शॉर्ट लिस्टेड करा जाएगा कैंडिडेट को, उसके बाद जो है उनको ऑनलाइन इंटरव्यू या जो है वो वन बाय वन इंटरव्यू जो है होता है उससे गुजरना पड़ेगा और उसके बाद आपकी सिलेक्शन हो सकती है। डिटेल में हम लोग बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि कैसे आवेदन करना है, कौन-कौन एलिजिबल है, कैसे आवेदन कर सकते हैं, सभी चीज़ों के बारे में। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, हो सके तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाली जॉब अपडेट आपको टाइम पे मिल जाए। तो रिक्रूटमेंट में दोस्तों जो है वो नंबर ऑफ वैकेंसीज थोड़ी कम है और आजकल जितनी भी रिक्रूटमेंट आ रही है उसमें नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है वो ज़्यादा नहीं है। बाकी अगर आप ढूंढ रहे हैं कि हज़ारों में लाखों में वैकेंसी निकले तो उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा। फिलहाल जो है इस जॉब के लिए इतने ज़्यादा कैंडिडेट की ज़रूरत उनको नहीं है। बाकी अगर आप कम रिक्रूटमेंट के लिए भी आवेदन करना चाहते हैं तो वीडियो आपके काम की हो सकती है। तो डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जॉब परमानेंट है या नहीं। तो ये जॉब परमानेंट नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट बेस पे रहेगी। प्रोजेक्ट फेलो, प्रोजेक्ट एसोसिएट की ये रिक्रूटमेंट है। इसके बाद इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं दो साल के लिए, लेकिन जो है पहले एक साल के लिए यह प्रोबेशन पीरियड पे रहेगी। सबसे पहली रिक्रूटमेंट है प्रोजेक्ट फेलो की। बी बी टेक डिग्री अगर आपने कर रखी है सिविल में या एम ई एम टेक कर रखी है, आप अप्लाई कर सकते हैं। एम ई एम टेक उसके अलावा अगर आपने ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग में करी हुई है, ट्रांसपोर्ट प्लानिंग में करी हुई है, traffic engineering, transportation and infrastructure engineering करी हुई है, या हाईवे सेफ्टी या अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर में करी हुई है, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा गया है, यानी कि अगर आप फ्रेशर हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपके पास किसी तरह का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। सताईस हजार आठ सौ आपको सैलरी मिल जाएगी। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे 14 है। बाकी अलग अलग पोजीशन के लिए नंबर ऑफ वैकेंसी जो है वो अलग अलग हैं। उसके अलावा दोस्तों जो है बीई बीटेक सिविल वाले जो है वो इसमें भी आवेदन कर सकते हैं प्रोजेक्ट फेलो में, और उसके लिए आगे भी आपको रिक्रूटमेंट मिल जाएगी। उसके अलावा अगर आपने दोस्तों इलेक्ट्रॉनिक्स में भी कर रखी है बीई बीटेक फर्स्ट क्लास में आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा एम ई एम टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी एक्सपीरियंस जो है वो डिजायरेबल है, है तो अच्छी बात है, ज़्यादा प्रेफर जो है आपको करा जाएगा, नहीं है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट एसोसिएट की पोस्ट के लिए एमएससी अगर आपने करी हुई है कंप्यूटर साइंस में फर्स्ट क्लास में या इससे संबंधित कुछ कर रखा है, आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी आपको बाईस हजार मिल जाएगी। प्रोजेक्ट फेलो के लिए दोबारा से बीई बीटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं, सिविल वाले जिन्होंने जो है वो फर्स्ट क्लास में करी हुई है। उसके अलावा आईटी कंप्यूटर साइंस एमसीए और एमएससी कंप्यूटर साइंस वाले फर्स्ट क्लास वाले अप्लाई कर सकते हैं प्रोजेक्ट फेलो की रिक्रूटमेंट के लिए, जिसमें कि नंबर ऑफ वैकेंसीज मात्र दो हैं। उसके अलावा दोस्तों जो है वो चौथे नंबर पे प्रोजेक्ट टेक्नीशियन की रिक्रूटमेंट है। आईटीआई जो है वो सर्वेयर और ड्राफ्ट्समैन सिविल वाले अप्लाई कर सकते हैं। सत्रह हजार जो है आपको सैलरी मिल जाएगी। छह टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज है। उसके अलावा प्रोजेक्ट टेक्नीशियन डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा कर रखा है एनिमेशन में आप अप्लाई कर सकते हैं, उन्नीस हज़ार आपको पर मंथ सैलरी मिल जाएगा। एक साल का ये प्रोबेशन पीरियड रहेगा, उसके बाद इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं दो और सालों के लिए, पैंतीस साल मैक्सिमम एज लिमिट रखी गई है। उसके अलावा दोस्तों लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की 26 अगस्त 2020 है। इससे पहले पहले आपको आवेदन करना है, ज़्यादा टाइम नहीं है, बिना फीस के आवेदन करना है, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपकी केरला में जो है वो रहेगी, क्योंकि ये रिक्रूटमेंट जो है वो केरला गवर्नमेंट के अंडर आती है। उसके अलावा दोस्तों बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की, तो किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होने वाला है। कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड करा जाएगा उनके मार्क्स देख के या उनकी जो है वो एक्सपीरियंस देख के। उसके अलावा जो है उसके बाद शॉर्टलिस्ट करने के बाद आपको वन टू वन इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा या ऑनलाइन इंटरव्यू के माध्यम से आपकी सिलेक्शन होगी। तो ये सारी चीज़ें नोटिफिकेशन में लिखी गई हैं। अगर आपको अप्लाई करना है तो नोटिफिकेशन को जो है वो पहले रीड करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दो, जिसमें आपको Apply Online का लिंक भी मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यही दोस्तों लिखा गया उनकी नोटिफिकेशन में, यही था आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। अगर वीडियो से रिलेटेड फिर भी आपके कुछ क्वेश्चंस हैं कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।